Next level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। हम सेंड्स के बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं, अब हम बात करने वाले हैं बस चैनल के बारे में। जब भी हम प्रोफेशनली एडवांस्ड मिक्सिंग करते हैं उस दौरान बस चैनल एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यहां पर मेरे पास एक ड्रम सेक्शन है, आइए सुनते हैं। ठीक है, मेरे पास किक है, हैट है, क्लैप है और एक एफएक्स है। ठीक है, ये चारों अगर मैं यहां जाता हूं मिक्स तो मुझे दिख रहे हैं ये चार चैनल्स यहां पर हैं। मैं इनको आपस में कुछ भी सेट कर सकता हूं कि मुझे किक कितनी चाहिए, मुझे क्लैप का वॉल्यूम कितना चाहिए, किसका लेवल कितना हो, यहां से मैं एडजस्ट कर सकता हूं। इसके ऊपर कोई भी इफेक्ट लगाना चाहूं वो भी यहां पर लगा सकता हूं। मुझे सैचुरेशन ऐड करनी है, कंप्रेशन ऐड करना है, कोई भी चीज़। फाइनली मैं क्या करूंगा, इन सबको सिलेक्ट करूंगा। किस तरह से, मैंने पहले पे क्लिक किया, उसके बाद मैंने शिफ्ट पे प्रेस किया और सबसे लास्ट वाले पे क्लिक किया, चारों सिलेक्ट हो गए। दूसरा तरीका, मैंने पहले वाले पे क्लिक किया, शिफ्ट प्रेस किया और कीबोर्ड का राइट डायरेक्शन पे मैं क्लिक करता जाऊंगा। ये देखिए चारों सिलेक्ट हो गए। अब मैं क्या करूंगा, यहां से राइट क्लिक करके एक बस बनाऊंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, इन चारों चैनल्स पे अगर आप यहां ध्यान से देखें लिखा है मेन, यानी कि एफएक्स, किक, हैट, क्लैप ये अपने अपने रास्ते अलग अलग रास्तों से फाइनली मेन की तरफ जा रहे हैं, जो कि लेफ्ट और राइट मुझे फाइनली वहां पे सुनता भी है। ठीक है, मैं क्या करने वाला हूं, किसी के भी ऊपर राइट क्लिक किया और मैंने कहा add bus for selected channels, चारों चैनल्स सिलेक्टेड हैं, क्लिक किया और फाइनली मेरी एक बस वन बन गई। और आप यहां देखेंगे अब मेन की जगह लिखा है बस, यानी कि ये चारों चैनल्स जो हैं फाइनली मेरे बस में जा रहे हैं और मेरी बस जो है वहां से ऑडियो अब मेरी फाइनली मेन में जा रही है। अब इसका फायदा क्या हुआ, ये जो बस का फेडर है इससे मैं ओवरऑल ड्रम्स को कंट्रोल कर सकता हूं। ये देखिए। दूसरा, मैं यहां पर बस कंप्रेशन कर सकता हूं, यानी कि ओवरऑल जो ड्रम्स हैं, मेरी किक है, हैट है, स्नेयर, क्लैप और भी कोई चीज, मैं क्रैश, कुछ और एट ओ एट लगी होती, यहाँ एफ एक्स, जितनी भी है ओवरऑल मैं उसके ऊपर एक फाइनली हल्का सा कंप्रेशन लगाना चाहता हूं सो that उसकी डायनामिक रेंज थोड़ी कम हो। मैं क्या करूंगा, मैं बस पे गया, इंसर्ट पे क्लिक किया, यहां से आए हम कंप्रेसर, थोड़ा सा चलिए कंप्रेस करते हैं।
आप देख सकते हैं रिडक्शन होनी स्टार्ट हो गई है, हल्का कंप्रेशन ऑन हो गया है। इस तरह से ही बहुत सारे और सेक्शन होंगे, मेरे वोकल सेक्शन होंगे जहां पर बैकग्राउंड वोकल्स, लीड वोकल्स अलग-अलग होंगे, उनकी एक अलग बस बनेगी। फिर मेरी मेलोडी सेक्शन होगा जिसमें गिटार है, पियानो है, कुछ छोटे-छोटे और लेफ्ट या राइट कुछ हल्की-हल्की मेलोडीज हैं, वो सब भी एक बस बनेगी। फिर मेरी बेस लाइन होंगी। इस तरह से मेरे फाइनल गाने के अंदर चाहे टोटल जितने भी हैं चैनल्स बहुत सारे बनते हैं, 40, 50, 60, लेकिन फाइनली जो बसेस बनेगी, एक ड्रम बस हो गई, एक वोकल बस हो गई, एक बेस लाइन की बस हो गई, एक एफएक्स की हो गई जिसके अंदर सिर्फ sweep down, sweep ups, risers, ये सब कनेक्ट हो रहे हैं। तो इस तरह से एंड में 5-6 बसेस ही रह जाती हैं। उन 5-6 बसेस को फाइनली फिर हम मास्टरिंग की तरफ ले जाते हैं। इसलिए एडवांस्ड प्रोफेशनल ऑडियो मिक्सिंग में बस चैनल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.